Welcome to AjitkR. आज की इस वीडियो में हम लोग जीव विज्ञान बायोलॉजी के बारे में जानेंगे। जीव विज्ञान किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या है, जीव विज्ञान के फादर पिता कौन है और जीव विज्ञान के कितनी शाखाएं हैं, इन सभी के बारे में जानेंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि जीव विज्ञान बायोलॉजी किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या है। तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है उसे हम जीव विज्ञान बायोलॉजी कहते हैं। इसके अंतर्गत जीवों के उद्भव, विकास, पहचान, संरचना, वर्गीकरण एवं कार्यों का अध्ययन किया जाता है। और अगर बात करें जीव विज्ञान के जनक यानी कि फादर ऑफ बायोलॉजी के, तो अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है। जीव विज्ञान जीव विज्ञान को हम लोग इंग्लिश में बायोलॉजी कहते हैं। बायोलॉजी में बायो का मतलब होता है जीवन और लॉजी का मतलब होता है अध्ययन, यानी कि बायोलॉजी मतलब जीवों का अध्ययन। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सन 1802 में फ्रांसीसी वैज्ञानिक लैमार्क तथा जर्मन वैज्ञानिक ट्रेविरेनस ने किया था। जीव विज्ञान की दो शाखाएं हैं, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान को इंग्लिश में जूलॉजी कहते हैं और अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक यानी कि फादर ऑफ जूलॉजी अरस्तु को कहा जाता है। वनस्पति विज्ञान को हम लोग इंग्लिश में बॉटनी कहते हैं और बॉटनी फादर ऑफ बॉटनी यानी कि वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। अब चलिए हम लोग जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान के बारे में जानते हैं। जंतु विज्ञान जूलॉजी जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जंतुओं का अध्ययन किया जाता है उसे हम जंतु विज्ञान कहते हैं। वनस्पति विज्ञान जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पादप यानी कि पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाता है उसे हम वनस्पति विज्ञान कहते हैं। तो देखिए ये था बायोलॉजी और बायोलॉजी का प्रकार। तो यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।